खबर गाजीपुर से है, जहां बीते 3 अगस्त को भुड़कुड़ा थाना क्षेत्र के सत्यम गौड़ हत्याकांड के 3 हत्यारोपियों धवन गोंड, हरिश्चंद्र गोंड और प्रमोद गोंड को पुलिस ने गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पुलिस कप्तान यशवीर सिंह ने बताया कि गिरफ्तार अभियुक्तों ने स्वीकार करते हुए बताया कि मृतक सत्यम के पिता राम अवतार की जमीनी रंजिश अभियुक्त हरिश्चंद्र से चल रही थी, जिसके चलते इस हत्या को अंजाम दिया गया।
30 अगस्त 2018 को रात्रि में लगभग 12 बजे एक सत्यम नाम का लड़का था, 25 साल के लगभग आयु थी, उसका उसके घर में धारदार हथियार से मर्डर कर दिया गया था। कोई सुराग नहीं मिला था। जो पिताजी थे उनके द्वारा अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया गया था। उसी मुकदमे का आज खुलासा किया गया है पुलिस के द्वारा। जो अभियुक्तगण हैं गांव के रहने वाले हैं, प्रमोद और जो हरीशचंद हैं, इनका मृतक के साथ जमीन का विवाद चल रहा था। उसी विवाद के चलते खुरपी से बताया है प्रमोद गौड़ ने कि खुरपी से रात को 12 बजे के लगभग इसने सत्यम के गर्दन पे वार करके उसका मर्डर किया था। इसमें जो तीनों अभियुक्त थे, तीनों की पुलिस ने आज गिरफ्तारी कर ली।
खबर गाजीपुर से है, जहां ईसाई प्रार्थना सभाओं से जुड़े लोगों ने प्रदर्शन किया। ईसाई प्रार्थना सभाओं से जुड़े लोगों ने जिला मुख्यालय स्थित सरजू पांडे पार्क में धरना प्रदर्शन किया। प्रदर्शनकारी लोगों ने आरोप लगाया कि पुलिस और स्थानीय प्रशासन ईसाई प्रार्थना सभाओं पर अनावश्यक छापेमारी कर समुदाय विशेष के लोगों का उत्पीड़न कर रही है। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि प्रार्थना सभाओं संचालकों और संबंधित लोगों पर धर्मांतरण का आरोप लगाकर प्रताड़ित किया जा रहा है।
हमारी ये है कि हमें प्रार्थना सभाएं करने से न रोका जाए। जो ये लोग हमारे घरों में जा करके, हम चंद लोग बैठ करके प्रार्थना सभा चलाते हैं, इस देश प्रदेश के लिए प्रार्थनाएं करते हैं, लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए प्रार्थनाएं करते हैं, उनमें अभद्र व्यवहार जा करके करते हैं। हमारी मांग यही है कि प्रशासन के द्वारा तत्काल इसको रोका जाए और हमें न्याय दिलाया जाए। मैं डीएम महोदय से पूछना चाहता हूँ, क्या जितने भी धर्म सभाएं होती हैं साल में जितनी भी होते हैं, क्या उनके लिए परमिशन हुआ सब लोग लेकर आते हैं? और संविधान कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, हम आज़ाद हैं, हम अपना प्रार्थना सभा किसी भी धर्म का चला सकते हैं, किसी भी धर्म को मान सकते हैं, चला सकते हैं। लेकिन जब हम परमिशन भी लेने जाते, आला अधिकारी परमिशन देने से कतराते, लेकिन हमारे कागजातों को फेंक दिया जाता है। ऑलरेडी हमारे पास बहुत सारा परमिशन कागज है जो पिछले सत्र में प्रशासन को दिया गया, प्रशासन ने उसकी थोड़ा सा भी फिक्र न करते हुए उसको फेंकने का काम किया और बोला जाता है कि ये सब गलत है, और ये काम करो, तुम प्रार्थना सभा ही करना बंद कर दो, नहीं बंद करोगे तुम्हें थाने में बैठा देंगे और तुम्हें जेल भेज देंगे, हमेशा के लिए कोई तुम्हें छुड़ाने वाला नहीं मिलेगा। और हम लोगों ने ये धरना दिया, इसीलिए दिया, आज मैंने दिया कि यदि ये प्रशासन के लोग 15 दिन के अंदर इस जनवरी महीने में यदि इन जो गुंडे किस्म के लोग हैं उनको रोकने का काम नहीं करते, हमें न्याय देने का काम नहीं करते, तो आने वाले समय में हम इससे बड़े जनसैलाब में उभरेंगे और पूरे गाजीपुर जिले को जाम करके रखेंगे और बंदी कराने का काम करेंगे। रहेगा जो हमारा समाज के हित में रहेगा। हम आज आपने देखा है जो हमारी रैली निकली थी, हर एक लोगों से भिन्न रैलियां थी और हमारे दो कतारों में हमारी माताएं, बहनें और भाई लोग कतार लगा कर 5000 के भीड़ में यहाँ इकट्ठे हुए और इसमें किसी भी प्रकार के चौराहे पर हम लोगों ने ऐसा विरोध नहीं जताया जिसकी वजह से आम लोगों को, आम पब्लिक को परेशानी हो, क्योंकि हम आम लोगों से प्रेम करते हैं, इनके लिए हम प्रार्थनाएं करते हैं ताकि हमारा देश भविष्य में उन्नति की तरफ बढ़ता जाए। नहीं है जो लगाते हैं कभी वो गए ही नहीं चर्च में, और वो कभी चर्च में जाते तब तो जानते, जिसको बुखार आएगा उसी बुखार के बारे में जानेगा वही व्यक्ति। ये कभी चर्च में नहीं जाते, ये झूठ मूठ का बातें आपस में बोलते रहते हैं, हम मसीहों को फंसाने के चक्कर में लगे रहते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है।
प्रदर्शनकारियों ने पुलिस और स्थानीय प्रशासन पर लोगों की धार्मिक स्वतंत्रता प्रभावित करने का आरोप लगाया। प्रदर्शन में ईसाई समाज के साथ साथ बड़ी संख्या में लोग शामिल रहे।
उनका मामला ये है कि ये प्रार्थना करने वाले लोग हैं, अपने घरों में, अपने समाज में लोग प्रार्थना करते हैं। तो कुछ लोगों के इशारे पर स्थानीय प्रशासन उठा के इनको बंद कर रहे हैं, फर्जी धर्मांतरण का आरोप लगा रहे हैं, जबकि इनके द्वारा ऐसी कोई घटना नहीं की जाती। मसीही समाज के लोग किसी का धर्म परिवर्तन नहीं करते। जो लोग इनको परेशान कर रहे हैं वो लोग इनका धर्मांतरण खुद करा रहे हैं। मुकदमे उनके ऊपर दर्ज होने चाहिए, इनके ऊपर नहीं होने चाहिए। आज तक भारतीय संविधान में जो है इस देश के सभी व्यक्तियों को अपने अंतःकरण के अनुसार अपना धार्मिक आचरण, धार्मिक व्यवहार करने की स्वतंत्रता दी गई है। और यहाँ प्रशासन ने कुछ लोग जो है, कुछ लोगों के इशारे पर इनकी स्वतंत्रता का हनन कर रहे हैं। 44 नहीं लगी, देखिए किसी भी आदमी को सभा करने का अधिकार है, अगर धारा 144 लगी है तो अब तुम लेने के लिए मजबूर हैं। यहाँ तो जहाँ धारा 44 नहीं लगी है वहाँ भी लोग जाके पकड़ के बंद करते हैं। गुप्त हम घरों में बैठकर प्रार्थना किया जाता है।
जालौन में एक सड़क हादसे में युवक की मौत हो गई। मामले की सूचना मृतक के परिजनों ने पुलिस को दी। पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मामला जालौन के उरई कोतवाली क्षेत्र के हरदोई गुर्जर गांव का है, जहां एक निवासी महेंद्र खेत में खड़ी फसल में पानी लगाकर घर लौट रहा था। इसी बीच रास्ते में उसका ट्रैक्टर खराब हो गया, जिसे वह ठीक करने लगा। तभी पीछे से आ रही एक तेज रफ्तार पिकअप ने उसे टक्कर मार दी, जिससे उसकी मौत हो गई। मामले की सूचना मृतक के परिजनों ने पुलिस को दी है। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है।
पानी लगा के आ रहे थे, नहीं लगा के आ रहे थे तो ट्रैक्टर में सामान रख के रोड पे खड़े थे साइड से, और ये ट्रैक्टर के बगल में खड़ा था लड़का, उधर से पिकअप आई जोर से, बहुत तेजी के साथ, किसी ने इनको जोरदार टक्कर मारी, वहीं पर खत्म हो गए। पुलिस को दी, 100 नंबर भी आई, वो भी आई, और थाने की भी स्टाफ भी आया, सब लोग आए।
जालौन में सैर पर निकले एक युवक को बाइक सवार लोगों ने टक्कर मार दी, जिसमें वह गंभीर रूप से घायल हुआ। आनन फानन में परिजनों ने उसे इलाज के लिए जिला अस्पताल भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं पुलिस ने मृतक के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। मामला 8 थाना क्षेत्र का है, जहां एक निवासी अवध किशोर बुधवार की सुबह सैर पर निकला था, तभी पीछे से आ रही तेज रफ्तार बाइक ने उसे टक्कर मार दी, जिससे वह गंभीर रूप से घायल हुआ। मामले की सूचना राहगीरों ने घायल के परिजनों व पुलिस को दी। सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे परिजनों ने उसे इलाज के लिए जिला अस्पताल भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं राहगीरों ने घटना को अंजाम देने वाले बाइक सवारों को पकड़कर पुलिस के सुपुर्द कर दिया।
घर से जैसे ही खाना खा कर निकले, बोले टहले आए, टहलने के लिए रोड पे निकले और वहाँ से सामने से एक बाइक आई, उसने सामने जड्ड मार दी। ऑन स्पॉट वहीं गिर गए, कुछ बोले नहीं, ब्लड आने लगा नाक कान से। हाल के हाल गाड़ी मंगाई पुलिस की और यही आए और ये मृत घोषित कर दिया डॉक्टर।
अयोध्या नगर निगम के टैक्सी स्टैंड के ठेकेदारों के गुर्गों द्वारा नगर निगम क्षेत्र के बाहर हाईवे पर धड़ल्ले से वसूली जारी है, जिसका एक वीडियो भी वायरल हुआ है। वीडियो में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह से हाईवे के सर्विस रोड पर ट्रक और टैक्सियों द्वारा अवैध वसूली की जा रही है। यही नहीं, नगर निगम की पर्ची भी जारी की जा रही है, जबकि नियम यह है कि नगर निगम के अंदर आने वाले वाहन स्टैंड शुल्क वसूला जाएगा। इसके विपरीत ठेकेदार की गुर्गे हाईवे के सर्विस रोड पर बड़ी गाड़ियों से व टैक्सियों से अवैध वसूली करते हैं। अवैध वसूली की खबर पर नगर आयुक्त RS Gupta ने मामले को संज्ञान में लिया और जांच के आदेश दिए।
ऐसे संज्ञान में आया है। जहां तक अयोध्या नगर निगम की पर्ची देने का प्रश्न है तो ऐसी पर्ची भी संज्ञान में आई है, मंगवाया है मैंने उससे, और हम लोग मिलान करेंगे उसको कि क्या हमारे ठेकेदार ने छपवाया है उसे। अगर हमारे ठेकेदार ने छपवाया है और वसूली की है तो जाहिर सी बात है कि उनके खिलाफ सक्षम धाराओं में अभियोग भी पंजीकृत होगा, दंडित भी किए जाएंगे। इसमें मैं एक बात आपके संज्ञान में यह ला दूं कि माननीय मुख्यमंत्री जी के और माननीय नगर विकास मंत्री जी के निर्देश के उपरांत अयोध्या में हम लोगों ने यात्री कर को पूरी तरह समाप्त कर दिया है। जो हमारा पिलग्रिमेज तीर्थ यात्री कर था उसको पूरी तरह समाप्त कर दिया गया है और इसका आदेश हुआ है, लिखित आदेश करके हमने समाप्त किया है। इसके अलावा कोई भी प्राइवेट गाड़ी जो आती है जिससे वो आदमी अयोध्या आ रहा है उससे कोई वाहन कर नहीं लिया जाएगा। जो कमर्शियल वाहन है, बसेज हैं और कमर्शियल टैक्सी हैं, जो यात्री को लाने ले जाने का काम कर रहे हैं उनसे वाहन कर लिया जाएगा, लेकिन किसी भी प्राइवेट गाड़ी से किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं है और किसी भी तीर्थयात्री से किसी प्रकार का कोई शुल्क नहीं है। और यही काम हमने फैजाबाद में, जो हमारा फैजाबाद जोन है, जिसे हम पहले फैजाबाद के नाम से जानते थे, अब अयोध्या है, उसमें भी किया है। ये जो आपके द्वारा बात हमारे संज्ञान में लाई गई है, इसमें हमने अभी जानकारी ली है, अपने MTS को कहा है इसमें जांच करके रिपोर्ट देने के लिए, रिपोर्ट अभी आई नहीं है। यहाँ पर ठेका हुआ है, लेकिन वो टैक्सी स्टैंड का हुआ है। टैक्सी स्टैंड का मतलब है कि जो गाड़ियां टैक्सी स्टैंड पर खड़ी होंगी उनसे आप शुल्क लेंगे। और जो चीज़ें प्रकाश में आई हैं उससे प्रथम दृष्टया ऐसा लगता है कि इसकी वसूली हाईवे पर खड़े होकर की जा रही है, जबकि हाईवे पर किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं है।
Audio Jungle. Audio Jungle.